वेलकम स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग आपका अपने चनल कुई किसमार्ट टिप्स में बहुत-बहुत स्वागत है जैसा कि हम तैयारी कर रहे हैं सीटेट की और मैं आपको अपर प्राइमरी में साइंस की तैयारी करा रही हूँ और यह हमारी पैडागोजी की स्प क्यारी कराने के जिम्मेदारी मेरी है क्योंकि आपने मुझ पर भरोसा किया है तो आप परिशान मत हुए मैं एक एक चीज आपको करा दूंगी सिर्फ कंटेंट और प्रैक्टिस सैट ही रह गए हैं तो वही कराने हैं हमें और वही मैं कराऊंगी थोड़ी सी मेरी तबयत ऐ है सिरी 17 जिसमें हम जून 2011 के साइंस पैडागोजी के कोशन डिसकस करेंगे जो हमारे सी टैट में पूछे गए हैं और उनको समझने की कोशिश करेंगे अगर आपको अभी तक आपने टॉपिक की टॉपिक के प्रिवेस येर कोशन की सी टैट साइंस से रिलेटिड उनकी व किस तरह के कोशन सी टैट साइंस पैडागोजी में पूछे गए जून 2011 में पहला कोशन है वाइल टीचिंग दा कॉंसेप्ट फोर्स कें चेंज दा शेप ऑफ एन अबजेक्ट टु इस्टुडेंट टीचर प्लांस दा फॉलूइंग अक्टिविटीज एक शिक्षक विद अब लोकित उद्धारनों का प्रियोग करते हुए वह संकलपना को समझाती है जैसे अबजर्व क्या होता है जहां बच्चे देखते हैं तो कुछ इस तरह के उद्धारन टीचर देती है फोर्स को लेकर ताकि बच्चों ने देखकर समझ सकें ठीक है फिर क्या करती है देती है उनको प्लेट में and ask the student to press it down with the hand हास से दबाने के लिए कहती है क्यों कि यहां पर उसको यही तो समझाना है बल जो होता है किसी भी अबजेक्ट की आकरिती बदल देता है चेंज दा शेप कर देता है जब हम आटे को गूतेंगे तो होगा क्या आटे की शेप चेंज हो जाएगी तो वो एक्सपेरिमेंट के थ्रू बच्चों से करवा रही है टीचर ठीक है और साथ में एक और एक्टिविटी करवाती है इतनी सारी एक्टिविटी टीचर क्लास में क्यों करवा रही है यहाँ पर वो अलग-अलग प्रकार के उपागमों का प्रियोग कर रही है वो अपनी नॉलिच को बताना चाहती है कभी भी जो अच्छा टीचर होगा वो क्लास में आके एटिटूड ने दिखाएगा यह नहीं बताएगा कि देखो मुझे इतना सब कुछ आता है मैं ऐसे करऊंगा तो वो एक अच्छी सिख्षा की तरफ इशारा नहीं करता तो यह तो नहीं करना चारी होगी टीचर लेसन प्लैन को फॉलो करने के लिए इतने सारी चीज़े करवाना भी ठीक नहीं होगा कुछ और अबजेक्टिव होगा यह नहीं होगा अबजेक्टिव शी वांट टो प्रिपेर इस्टुडेंट फॉर टेस्ट को प्रिपेर कराने के लिए बच्चों से ना आवलोकन करवाएंगे एक्सपेरिमेंट करवाएंगे इस तरह की चीज़े यह परपस से नहीं कराई जाएंगे कि हमें बच्चों का टेस्ट लेना है तो यह भी यहां पर गलत हो गया देर आडिफरेंट काइंड ओफ लर्नर इन दा क्लास एंड शी वांट टो एड्रेस मल्टिपल इंटेलिजेंस जी हां भिन भिन प्रकार के बच्चे होती हैं कक्षा में कुछ बच्चों को तो आवलोकन से समझ में आएगा हो सकता है कुछ बच्चे जब एक्सपेरिमेंट एक साथ कनेक्ट करने के लिए ही टीचर इस तरह के अलग-अलग एक्टिविटीज करा रही है दियरा डिफरेंट काइंड ओफ लर्नर इन दा क्लास बहुत सारे अलग-अलग तरह के विध्यारती हैं कक्षा में एंड शी वांट टो एड्रेस मल्टिपल इंटेलिजेंस और उनकी जो बहु बहु बहुत धिकता है उसको बढ़ाने के लिए क्या कर रही है टीचर इस तरह का कार्य कर रहे है ताकि सबी बच्चों को समझ में आजाए सबी बच्चों को सास लेकर चल रही है समावेशी शिख्षा को इंक्लूट करतेवे टीचर यहाँ पर पढ़ा रह इंटिग्रेटिड एप्रोच के बारे में हमने बहुत अच्छे से पेडागोजी के नोट्स में पढ़ा है मिस पटेल जो की प्राचारे हैं स्कूल की एक्स वाई-जैड की अलग-अलग विशय के सिक्षण के स्थान पर विज्ञान सिक्षण में एकिकरत उपागम का प्रिय क्लास आलेकर साइन्स में एंवायर्मेंट को पढ़ा है साइंस को पढ़ा है तो वह आपका इंटिेग्रेटिड अप्रोच यह तो वह ऐसा क्यों फॉलो करवा नचाती है हमें यह बताना है non-avelability of tw busy teacher-runner school to teach separate discipline दे कि ये negative point है ये चीज़े सोचकर कभी teacher ऐसे काम नहीं करते उनके विध्याले में अलग-अलग विश्या पढ़ाने के लिए योग्य सिख्षक नहीं है इसलिए वो ऐसा कर लिए नहीं है ये बिल्कुल गलत option हो गया इस तरह की approach के साथ कभी भी school में नहीं जाया जाता ये school के लिए एक बहुत ही negative point हो गया तो ये गलत हो गया difficulty to adjust the teacher in the time table ये फिर से गलत point हो गया बच्चों के लिए ऐसे नहीं सोचेगा कभी भी principle की हमारे school में time table adjust नहीं हो रहा तो इसलिए बच्चों को merge कर दो नहीं ये भी एक बहुत गलत अप्रोच हो गयी तो ये भी गलत हो गया कि time table में adjust नहीं हो पा रहे तो इसलिए subject merge कर दिये नहीं difficulty of student to adjust to different teacher सिख्षार्ती अलग-अलग शिख्षकों के साथ समायोजित नहीं कर पाते ये भी एक अच्छी अप्रोच नहीं कि अगर बच्चा teacher को समझ नहीं पा रहा है तो उसको उससे अलग कर दिया गया नहीं उसकी समस्या समझने की कोशिश की जाएगी उसको समायोजित कराने का पूरा परियास करेगा वहाँ पर teacher तो ये भी यहाँ पर जलत हो गया अगर आपनी इंटीचर अप्रोच पढ़ी थी जो मैने नोट्स में पढ़ाई थी तो यहाँ आपस में जुड़े हुए हैं और शिक्षक उनकी पाठेचर्याओं के मध्य संबद जोड सकते हैं विज्ञान के थुरू टीचर बता सकता है कि कैसे साइन्स से और भी सब्जेक्ट रिलेट करते हैं क्योंकि सारे सब्जेक्ट एक दूसरे से जुड़े हुए हैं यही तो इंटीग्रेटिड अप्रोच है तो option no.4 ही यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा टीचर इन सब चीजों की तरफ ध्यान दिलाना चाता है कि सब्जेक्ट एक दूसरे से जुड़ेवे हैं इसलिए ही वो इंटीग्रेटिड अप्रोच को फॉल्लो कराना चाता है तो option no.4 यहाँ पर सही हो गया next question question no.3 a teacher plan to teach component of food in class 6 which of the following can be used as an essential question एक सिख्षक कक्षा में भूजन के तत्वों को पढ़ाने की यूजना बनाता है निम लिखित में से किसे मुख्य प्रशन के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है why does your mother serve you a meal with a variety of food item आपकी मा विवित्ता पूर्ण भूज्य पदार्द का भूजन क्यों देती है यही यहाँ पर होगा देखे टीचर को टॉपिक पढ़ाना है component of food जैसे food में अलग-अलग तरह के अवियव होते है जैसे आपके protein हो गए fat हो गए ठीक है minerals हो गए vitamins हो गए तो यह सारे component है इस तरह की चीज टीचर पढ़ा रही है तो कौन सा question सबसे अच्छा होगा यह हमें बताना है तो यहाँ पर पहला question ही सबसे अच्छा होगा कि आपकी मम्मी आपको ऐसी meal क्यूं देती जिसमें अलग-लग तरह के food आइटम होते है जैसे चावल भी देती है, डाल भी देती है, रायता भी दे दिया, दही भी दे दिया, सैलेड भी दे दी इसलिए option number one यहाँ पर सही होगा जैसे दाल में प्रोटीन जादा होगी चावल में कार्वो हाइडरेट जादा होगा ठीक है और आपका दही जो होगा उसमें अलग तरह के बेक्टीरिया होते हैं जो बॉड़ी में हेल्फुल होते हैं जो आपकी salad होती हैं उनमें रफेज होते हैं जो आपके digestion में हेल्फ करते हैं तो इसलिए अलग तरह की variety of food हमें इसलिए गी जाते हैं क्योंकि उनमें अलग तरह के पोशक तत्व हैं बिटामिन्स हैं अलग तरह के मिनरल्स हैं तो यहीं यहाँ पर teacher को समझाना था तो option number A, पहला question यहाँ पर सही होगा बाकी देख लेते हैं Does your mother prepare a definite set of food item for your lunch every day? क्या आपकी मा प्रती दिन दुपहर में एक ही तरह का भूजन बनाती तयार करती है तो यह question component of food से match नहीं खा रहा है Do you eat all the items served in your lunch every day? यहाँ पर बच्चे आंसर देखा हाँ नहीं खाते या खाते हैं तो यहाँ पर component of food की बात तो नहीं होरी क्या आप प्रती दिन भोजन में सभी भोज्य पदार्त खाते हैं तो यहाँ से बच्चे का topic clear नहीं होगा List the food item your mother serve in lunch उन भोज्य पदार्तों की सूची बनाए जिने आपकी मा दोपेहर में देती है तो इस सरी बच्चे component of food को अच्छे से नहीं समझ पाएंगे पहला option ही यहाँ पर सबसे सही होगा Next question, question number 4 Which of the following can be assessed when Gita is using only MCQ as a tool to assess nutrition in humans निम्न में से किसका आकलन हो सकता है आकलन मतलब बच्चों के बारे में कुछ पता लगाना है आकलन करना है जब Gita मनुश्य में पोशक topic वो पढ़ा रही है विशे का केवल बहु विकल्पिय प्रशनो द्वारा मुल्यांकन कर रही है शरिफ MCQ question दिये गए है बच्चे को tick करने हैं जिसमें right or wrong चार option देखें जो हमें best होता है उसको select करना होता है तो इस तरह के MCQ देकर और वो भी एक topic पर तो उसके माध्यम से teacher किस तरह का आकलन कर सकता है बच्चे में ये हमें बताना है analytical ability to classify food item and make a poster देखें वहु विकल्पिय से poster का कोई connection नहीं है भोजन पदार्तों को वरगी करन करने वे poster बनाने के लिए विशलेशन शमता इसके दुआरा MCQ के माध्यम से नहीं पता लगाया जा सकता तो ये तो गलत हो गया misconception related to food item जी हाँ भोजन संबंदी आदतों से जुड़ी गलत अफधार्नाय जो है वो पता लग सकती है क्योंकि जब चार option teacher देगा और बच्चे को टिक करना है सही option और बच्चे को नहीं आता होगा तो उसको गलत करेगा तो यहाँ पर teacher को ये पता चल जाएगा कि बच्चे को अफधार्नाय सही से पता है या नहीं पता है तो ये चीज यहाँ पर हो सकती है बाकि learner ability to apply knowledge and prepare a role play to present in the morning assembly MCQ से morning assembly में बच्चे को prepare कराना role play के लिए ये तो नहीं हो सकता तो option number 3 भी यहाँ गलत हो गया लंडन ability to comprehend the importance of component of food and writer लॉंग ऐसे भोजन अवियवों के महत्व को समझाने की सिख्षार्तियों की शमता वै उस पर एक लंबा निमंद लिखने की शमता देखे लंबा निमंद से MCQ का कोई connection नहीं है तो option number B ही यहाँ पर सही हो जाएगा जो उनकी गलत अफधान आए है उसके बारे में teacher पता लगा सकती है MCQ से तो option number B यहाँ पर सही हो गया next question question number 5 why investigating how water affects the germination of seed a teacher asked the student to soak bean seed on a bed of cotton wool for a few days and observe the changes what is the guidance that she forget to mention to place पानी बीजों के अंक्रोन को कैसे प्रभाविट करता है कैसे water germination of seed को effect करता है यह पता लगाने के लिए teacher क्या करता है बच्चों को same के बीज रूई की परत पर कुछ समय के लिए भुगो कर रखने के लिए और उनमें जो changes होंगे उनको देखने के लिए कहता है teacher तो वह कौन सी एक महतपूर्श सला है guidance है जो teacher देना भूल गई है हमें बताना है वो भूल गई है क्या बताना कि few seeds को हमें wet cotton पे रखना है उसने ये तो बोल दिया कि same के बीज रूई की परत पर भिगो कर कुछ दिन तक रखें लेकिन उसने ये नहीं बताया कितने बीज भिगो कर रखने है तो यहां पर उसको ये भी बताना चाहिए था कि जो few seeds है कुछ बीजों को लेना है और उनको गीली cotton के ऊपर रखना है थोड़े बीज गीली रूई पर रखें और उनको अब जरु करना है तो ये चीज वो mention करना भूल गई है तो इसलिए option number second यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा next question question number six four applicants for a post of TGT science were asked to plan a lesson on consequences of deforestation which of the following lesson plan reflect the scientific approach देकि चार जने चार जो applicant है वो post के लिए गए है apply करने TGT science की और उनको बोला गया कि आप इस lesson पर consequences of deforestation पर lesson plan बनाईए तो हमें बताना है किसका lesson plan scientific approach को reflect करता है बताता है ठीक है TGT विज्ञान के पद के लिए चार प्रत्याशियों को one काटने के परिणाम पर एक एक पार्ट हूजना बनाने के लिए कहा गया निम्न में से कौन सी पार्ट हूजना वैज्ञानिक उपागम प्रदर्शित करती है scientific approach बताती है ये हमें बताना है explain in detail the consequences of deforestation one काटने के परिणामों को विस्तार से समझाती है देकि सिर्फ explain करना science में के अच्छी approach नहीं है ये आपने कितनी वीडियो में मैंने आपको बता दिया है तो ये option महाँ पर बहार हो जाएगा पहला option provide a variety of example to explain the concept संप्रत्य को समझाने के लिए अन्यक प्रकार के उधारन प्रस्तोत करती है खाली example से काम नहीं चलेगा उनको करवाना भी होगा और उनको जोड़ना भी होगा तो इस तरह से खाली example देने से यहाँ पर काम नहीं चलेगा तो ये भी option यहाँ पर बहार हो जाएगा थोड़ा ठीक है लेकिन perfect नहीं कह सकते हैं इसलिए ये भी जो lesson plan है आपका scientific इतनी approach नहीं बता रहा है क्योंकि example तो हर subject में दे कर समझा सकते हैं scientific approach कहाँ फिर कौन सै scientific approach तो यहाँ पर पता ही नहीं चल पा रही है तो इसलिए ये option यहाँ पर बहार हुआ include activities देखे include activities that children can perform जब भी आ जाए ऐसी activity कराना जिसे बच्चे करेंगे तो समझ लिजए scientific approach को बता रहा है इसलिए option number C यहाँ पर बिल्कुल सही होगा teacher ने ऐसी activity करवाई बच्चों से ग्रूप में जो बच्चे खुद से perform करेंगे और फिर निसकर्ष निकालते हुए उनको समझाया पावर पॉइंट प्रिजेंटेशन पर यही यहाँ पर सबसे अच्छा होगा ऐसे किर्यकलाप उसने सम्मिलित करें ऐसी activity को कराया जिनने बच्चे सम्हूं में कर सकें उनको बताया गया कि deforestation अगर कर दिया activity के माध्यम से तो क्या-क्या होगा मतलब इस तहकी चीज वहाँ पर टीचर ने करवाई और फिर पावर पॉइंट पर जो उन्होंने निसकर्ष निकाला वो सब समझाया तो यह बहुत ही अच्छा मैठ़ है तो option number C यहाँ पर scientific approach बता रहा है और यही यहाँ पर सही हो जाएगा बाकी mention about the use of ICT information, communication, technology की तो बात ही यहाँ पर कोई नहीं हो रही कि उसको सम्मिलित करेंगे student को वो अच्छे से समझ में आ जाएगा उससे concept तो यह नहीं होगा यहाँ पर option number 3 ही सही होगा जहाँ पर बच्चे activities के थुरू करते हैं science में वो सबसे best होगा इसलिए option number 3 यहाँ पर सही हो गया next question, question number 7 the main aim of conducting mathematics and science olympiard is to गडित और विज्ञान olympiard संचालित करने का मुख्य उद्देश यह है चार option है हमें सही बताना है तो जब भी बात grade किया जाए high score किया जाए, grade किया जाए तो वो option सही नहीं होते तो यहाँ पर सीधा-सीधा option number 1 सही हो जाएगा, बाकी हम detail में समझ लेते हैं promote excellence in the subject by nurturing, creativity and experimentation, देखे creativity और experimentation की बात हुई है इसी के लिए ही तो olympiard कराए जाते हैं तो option number A यहाँ पर वैसे भी बिलकुल सही है सरजनात मकता और प्रयोगी करन को प्रोसाहित करके विशय में निपूरता को बढ़ावा देना ताकि scientific जो literacy है वो बच्चों के अंदर आ जाए वैग्यानिक साक्षर्ता जी हाँ इसी उद्देश्य से olympiard कराए जाते हैं ताकि creativity और experiment में बच्चे perfect हो जाएं तो यह बिलकुल सही है बाकि grade student according to their capabilities थोड़े से option mismatch हो गए हिंदी इंगलिश के विद्धियारतियों का उनकी योगिताओं के अनुसार मुल्यांकन करना खाली grade करने के परपस से हम olympiard नहीं कराते help student to score high marks in the professional examination जब देखी high score करना है exam में उसके परपस से कभी भी याद रखेगा कोई भी option सही नहीं होगा तो यह option भी यहाँ पर गलत हो गया और बाकि देख लेते हैं grade school based on the performance of their student उनके विद्धियारतियों के परड़िणामों पर विद्धियालियों का आकलन करना यह भी बिल्कुल गलत है यहाँ पर कोई grade से connection नहीं है हमें बच्चे को निपुड बनाना है उसके विषय में इसलिए ही Olympiad कराए जाते हैं तो option number A यहाँ पर विल्कुल सही हो गया next question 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 number 8 while selecting a performance task to help student develop research oriented skill in a science class teacher may pick up a topic देखे बच्चे के अंदर हमें research oriented skill को develop करना है science class में तो teacher को किस तरह से topic को pick करना चाहिए ताकि बच्चे के अंदर research oriented skill develop हो यह हमें बताना है विज्ञान की कक्षा में विद्यार्तियों में शोध कार्य से संबंदित दक्षताओं का विकास करने के लिए शिक्षक पार्ट का चुनाव करेगा बच्चे के अंदर हमें research skill को develop करना है तो teacher को कौन सा topic पर करना है यह हमें बताना है from the content given in the syllabus which must be completed in time पाठे करम में दी गई सामगरी को निर्धारी समय से पूरा कराना है इससे बच्चे के अंदर आपको लगता है research skill से कोई connection है इसका नहीं तो यह option तो यहाँ पर बहार हो गया which majority of student in a class find interesting देखे इससे research oriented skill का कोई connection नहीं है जिसे कक्षा के अधिकतर विद्यारती पसंद करते है कुछ विद्यारती कह रहे हैं यह कराएं कुछ विद्यारती कह रहे हैं यह कराएं नहीं इससे भी बच्चे के अंदर research skill नहीं develop होगी कि उसमें teacher को लग रहा है यह topic important है हो सकता है बच्चे को बहुत difficult लग रहा हो तो यह option भी इतना सही नहीं होगा related to a problem faced by the student in their day-to-day functioning देखे day-to-day life की बात आगी day-to-day functioning and which is the part of the concept to be covered from this class जी हां जो विद्धिहार्तियों के देनिक जीवन से संबंदित समस्या से हो ऐसा topic वो पिक करेगी और उस कक्षा के पाठ्यक्रम का भी भाग हो तो जी हां वो बच्चे के अंदर research skill को develop करना चाहती है तो उसके लिए वो ऐसा topic चुनेगी जो बच्चों के daily life से संबंदित हो ताकि बच्चे खुद से research कर सके net से ना copy paste करें तो इस तरह का topic वहाँ पर वो select करेगी और साथ में ये भी दिहार में रखे की कि वो बच्चे की class में भी हुआ हो पाठ्यक्रम का भी भाग हो तो option number 4 यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा next question question number 9 a science teacher plan group activities to teach properties of air to her student of class 6 देखे class 6 के student को properties of air पढ़ाना है जिसके लिए teacher चाहता है कि बच्चे groups में divide हो group activity के through वो उनसे कराना चाहती है which one set of attributes would she like to have in the students she select as a group leaders देखे कुछ बच्चों को वो group leader बनाती है जो उन group में रहेंगे तो वो कौन से गुण होंगे जिनके अधार पर उन बच्चों को group leader बनाया गया है वह विज्ञान सिक्षक एक विज्ञान सिक्षक कक्षच है के विद्धिहारतियों को हवा के गुण पढ़ाने के लिए समू में की रियकलाप कराने की योजना बनाती है वह समू का नेतरत्व करने वाले विद्धिहारतियों का चैन किन गुणों के अधार पर करेगी क्या जिस बच्चे को जिन बच्चों को गुरूप का लीडर बनाना है यह हमें बताना है freedom to choose role, work at their own place and understanding, जी नहीं, ऐसा बच्चा वो गुरूप लीडर नहीं बनाना चाहेगी, जो उनको freedom देगा बच्चों को आप खुद से करिये, अपने घर पर करिये, अपनी तरह से समझे, ज consonants for their understanding, उनकी समझ के अनुसार कार्य करवाना नहीं, ऐसा लीडर भी नहीं होगा, जो बच्चों से कहेगा, कि आप अपनी समझ के according कार्य करें गुरूप में, ठीक है तो, और फिर इस तरह के order दे रहा कि बच्चे अपने according ही कर सकते हैं, तो ये भी एक अच्छा लीडर की इस तरफ इशारण नहीं कर रहा है, giving major role to the brighter student to ensure the group finishes first, नहीं, ऐसा लीडर बिल्कुल नहीं सेलेक्ट करना चाहेगी टीचर, जो ये सोचता हो कि पहले जो बच्चे हुश्यार हैं पढ़ने में उनको चांस मिले, ताकि उनका गुरूप पहले कार्य कर ले, नहीं, इस तरह से लीडर नहीं बनाएगी टीचर, assigning role as per their capability, motivating and coordinating among the group members, जी हाँ, ऐसा ही तो group leader, leader कहलाता है, जो क्या करता है, उनको उनकी role, उनकी शमता के अधार पर क्या करेगा, उनको motivate करेगा, साथ में उनको coordinate करेगा, गुरूप में योगता के अनुसार भूमिका देना, प्रोशाहित करना वैं सभी समूस अधस्यों के साथ समन्वें बनाए रखना, जी हाँ, ताभी तो group में एक अच्छी activity हो पाएगी, और एक अच्छा group leader वो इसी के according select करेगी, कि जो कैसा होगा, जो उनकी capability के according उनको role देगा, motivate करेगा, coordinate करेगा पूरे group member को, तो option number 4 यहाँ पर बिलकुल सही हो गया, next or last question, question number 10, most board of education have banned the dissection of animal because, अजितर शिक्षा बोड ने पशू के विच्छे दन पर प्रतिबंद लगाया है, क्योंकि, तेकि dissection का मतलब होता है, study वगरा के लिए animal को काटना, तो उस चीज़ पर बहुत से school लोने, education बोड ने क्यों बैन लगाया है, यह हमें बताना है animal are no longer available for dissection, पशू विच्छे दन के लिए उपलब्द नहीं है, यह बिल्कु गलत option है, procuring animal, procuring animal has become an expensive proportion, पशू को प्राप्त करना एक महंगा सौधा हो गया, यह option भी गलत हो जाएगा, there is a need to sensitize student to prevention of cruelty to animal, जी हा, पशू के प्रति जो कुरूरता हो रही है, उसको रोकने के लि उनके प्रति समवेदन शील हों, उनसे attach हों, और जो कुरूरता animals पर हो रही है, वो कम हो जाए, इसलिए ही इसको बैन करने की कोशिश की गई है, option number 3 ही यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, बाकी वह नए रोक फैला सकते हैं, यह option नहीं होगा, तो option number 3 सही हो गया, मुझे लगत करना है, और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहना है, आगे हम practice set करेंगे, और content के जितने भी question है, वो मैं आपको कराऊंगी, thank you for watching.